आज मेरे पास है Realme 9i 5G, आपको आज मैं इसके कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स बताने वाला हूँ, जिसकी मदद से आप इस डिवाइस को एजिली यूज कर सकते हैं, तो चलिए वीडियो करते हैं, स्टार्ट और चैनल पर दोस्तों, अगर आप पहली बार आएं, तो चैनल स्टाइल देखने के लिए मिल जाएगा, पेबल स्टाइल कुछ कस्टमाइजेशन भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगी, तो आप इन में से कोई भी दोस्तों स्लेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने ये स्टाइल स्लेक्ट कर दिया है, इसी के सासाथ जो नेम लिखा हु next features के दरब तो आपको display प्रेस रखना है wallpapers में जाना है तो यहां आपको option देखने के लिए बिल जाता है static wallpaper तो simply आप इन मैंसे कोई भी दोस्तो wallpaper select कर सकते हैं अगर मानके जलिए आप अपनी album मैंसे दोस्तो चूज करके wallpaper लगाना चाते हैं वो भी आप लगा सकते हैं और इसी के साथ साथ आपको more wallpapers का option भी देखने के लिए मिल जाता है लेकिन यह online होंगे और अगर कोई आप apply करते हैं तो पहले ही आप से gmail id मांगेगा उसके बाद ही दोस्तों आप इसे select कर सकते हैं तो चलते हैं फिर से next features की दरब तो आपको simply display प्रेस रखना है और modes में आपको जाना है तो यहां आपको option देखने के लिए मिल जाता है home screen mode simply आप इस पर click कर दीजिए और यह अभी standard दोस्तों mode पर मैंने click कर दिया और apply कर दिया है तो मैं कुछ इस तरीके से use कर सकता हूँ यह apply हो चुका है और इस तरीके से मैं use कर सकता हूँ अगर मेरे को home drawer mode अगर शेह है तो फिर से मैं मोर्स में जाऊंगा और यहां drawer mode पर दोस्तों मैं select कर दूँगा और अभी आप देख सकते हैं मैं applications को कुछ इस तरीके से use कर सकता हूँ और अगला जो features आपको देखने के लिए मिलेगा अगेन आपको display प्रेस रखना है mode में जाना है और यहां आपको option देखने के लिए मिल जाता है आपको देखने के लिए मिल जाता है और यहां आपको option देखने के लिए मिल जाता है आपको देखने के लिए मिल जाता है लौक हम स्क्रीन ले आउट सिंपली आपको देखने के लिए मिलेगा तो यहां आपको देखने के लिए मिल जाता है अपने नेक्स फीचर की तरफ तो आपको अगें डिस्पले प्रेस रखना है और मोर में जाना है और यहां आपको option देखने के लिए मिल जाता है इस पर आप क्लिक कर दीजिए और अभी आप देख सकते हैं कि डिस्पले पर खुछ इस तरीके से ऑनलाइन वाल पेपर शो होंगे चेंज भी होते रहेंगे तो काफी अच्छा फीचर सही है और फिर से हम चलते हैं अपने नैक्स फीचर की तरफ तो किसी भी फोन को आफ करने का जो तरीका होता है पावर बटन लेकिन इसे आफ करने का तरीका होगा पावर बटन के साथ साथ आपको वॉल्यूम अपका option भी दोस्तों प्रेस करना पड़ेगा यानि की एक साथ friends और यह option आज आएगा switch off करने का phone को friends और चलते हैं next features की तरफ तो अगला features आपको settings में जाना है and system settings और यह option देखने के लिए system navigation और अभी मैंने buttons पर क्लिक कर रखा तो यहां buttons आ रखे हैं जैसे मैं gesture पर दोस्तों क्लिक कर देता हूं तो आप देख सकते हैं कि यहां से button गायब हो चुके हैं and system settings और यहां आपको option देखने के लिए मिल जाता है accessibility इस पर आप क्लिक कर दीजिए accessibility menu और यह shortcut वाले features को आप on कर दीजिए तो अलग से यह icon बना हुआ आ जाएगा तो आप कुछ इस तरीके से इसे use कर सकते हैं इसे पर tap करना है simply आपको volume अगर आपको increase करना है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं decrease करना है तो इस तरीके से यहां से आप कोई भी shortcut command दे सकते हैं तो काफी अच्छा feature से इसे भी आप use में ले सकते हैं और अगला features आपको देखने के लिए मिलेगा फिर से आपको settings में जाना है system settings और यहां आपको option देखने के लिए मिल जाता है gesture and motions तो इस पर simply आप click कर दीजिए और इस features को on कर दीजिए और अभी यह जैसा कि आप देख स जैसे कि इस तरीके से अगर W में draw करता हूं तो play store open हो जाएगा लेकिन उसके लिए आपको यह command देनी पड़ेगी यानि yes करना पड़ेगा और यहां आपको कुछ customizations देखने के लिए मिल जाएगी यानि कोई भी applications दोस्तों आप use कर सकते हैं तो अच्छा feature इसे भी आप use में ले सकते हैं friends और अगला features भी आपको सेम जगा पर देखने के लिए मिलेगा settings में जाना है system settings gesture and motions पर क्लिक कर दीजिए और यहां आपको option देखने के लिए मिल जाएदा swipe down with three fingers to take screenshot तो यह screenshot हो चुका है अगर long screenshot निकालना है तो scroll पर आप क्लिक कर दीजिए यह long screenshot हो जाएगा औ और जो next features आपको देखने के लिए मिलेगा वो इसके नीचे वाला features है three fingers है दोस्तों जब मैं press करता हूं यहां पर तो आप किसी भी particular जगा का दोस्तों screenshot ले सकते हैं तो यह मैंने screenshot ले लिया है और दोस्तों यह safe हो चुका है तो अगला features देखने के लिए मिलेगा one hand से आप कर पाएंगे तो यह मैंने back कर दिया है और इसे on कर दिया है तो आप कुछ इस तरीके से single hand से आप use कर सकते हैं device का friend तो अच्छा features है इसे भी आप use में ले सकते हैं और फिर से हम चलते है next features के तरब तो आगेन आपको settings में जाना है system setting और यहां आपको option देखने के लिए मिल स्क्रीन रिकॉर्डिंग तो simply आप इस पर क्लिक कर दीजिए और यह दोस्तों आपको on करना पड़ेगा system sound यानि system का जो भी sound है दोस्तों उसे capture कर लेगा या microphone अगर यूज करते हैं तो उससे आप sound को record कर सकते हैं यहां दोस्तों आप quality को increase कर सकते हैं 720p, 1080p तक आप use कर सकते हैं और इसी के साथ साथ फ्रेम रेट भी आप बढ़ा सकते हैं यानि 30 फ्रेम तक का आपको इसमें option देखने के लिए मिल जाएगा others में आप front camera की recording कर सकते हैं तो अच्छा फीचर से इसे भी आप use में ले सकते हैं और अगला जो features आपको देखने के लिए मिलेगा floating window को आप भी कर सकते हैं चोटे चोटा कर सकते हैं और बड़े से बड़ा भी कर सकते हैं बाकि आप इसे अगर मान के जलिए minimize करना है तो आप minimize के लिए double click कर दीजिए और चलते हैं फिर से अपने अगले features के तरफ तो split screen को आप use कैसे कर पाएंगे तो simply आपको settings में जाना है special features और यहा सत्मान के चलिए आप recent बार से भी दोस्तो जाकर यहां जाकर दोस्तो आप इसे split screen में convert कर सकते हैं कोई भी आप दूसरी application का use कर सकते हैं तो चलते हैं अपने अगले features की तरफ तो आप अपने phone के पूरी की पूरी RAM को किस तरीके से देख सकते हैं यानि virtual और main RAM तो अभी आप आपको settings में जाना है home screen and lock screen और यहां आपको option देखने के लिए recent task manager इसे आप क्लिक कर दीजिए और display RAM memory को दोस्तो on कर दीजिए आप जैसी मैं recent का बटन दवाता हूं आप यहां देख सकते हैं 3 plus 4GB दोस्तो इसमें RAM देखने के लिए मिल जाते हैं 4GB main RAM है और 3GB virtual RAM है और जो इ special features के अंदर simple mode आप जैसे simple mode पर दोस्तो क्लिक कर देते हैं तो पूरा का पूरा दोस्तो यह display पर आप देख सकते हैं simple mode लग चुका है यानिकि आप अपने parents को phone देना चाहते हैं जिन्हें अच्छे तरीके से phone use करने नहीं आता उनके लिए काफी अच्छा features हो सकता है friends और अ dark mode की कुछ settings हैं उन्हें आप देख सकते हैं जैसे कि enhanced यानिकि सबसे एक तरीके से extremely अगर मानके चलो आपको black करना तो इस तरीके से आप कर सकते हैं बाकि medium भी रख सकते हैं और जैंटल भी रख सकते हैं लेकिन अभी क्या मैं इसे off कर दूंगा friends और फिर से हम चलते हैं अप extremely black दोस्तों आप कर सकते हैं और medium भी रख सकते हैं जैंटल भी आप रख सकते हैं यानिकि light black अभी मैं इसे off कर देता हूं क्योंकि मैं work कर रहा हूं और अगला जो features आपको देखने के लिए मिलेगा i comfort mode तो मैं simply यार बोलूँगा कि इसे आप हमेशा on करके रखें चाहे दिन कर देते हैं और जब आप वीडियो देखते हैं colors काफी हद तक दोस्तों enhance हो जाएंगी जो अगला features दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा screen refresh rate तो अभी आप देख सकते हैं या भी auto पर दोस्तों हो रखा है इसे आप 60 Hz पर रख सकते हैं 90 Hz पर रख सकते हैं और 90 Hz पर दो इन डिस्प्ले साइज तो यहां आपके मतलब अपनी मर्जी के दोस्तों स्लेक्ट कर सकते हैं मोर में जाते हैं तो यह आपको online देखने के लिए मिलेंगी बाकि आप size भी इन्क्रीज कर सकते हैं बाकि display का size वह भी आप increase कर सकते हैं यानि display के जो फॉन्ट से वह भी आप increase कर कर सकते हैं तो अब हीरे मां सिंपली इसए एध रखूहँ आप अगर यूज करना चाते हैं तो सकते हैं आपकर इसके पासवर्म पर क्रेट ग लगा दिया रिम चैक कर लेते हैं और आप देख सकते हैं लोग लग चुका है और फिर से हम चलते हैं अपने अगले features के तरब तो अगेन आपको settings में जाना है and privacy के अंदर जाना है और आप अपने phone की किसी भी applications को hidden कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको password create करना पड़ेगा जैसे कि मुझे जो application hidden करनी है Facebook और यहां पहले आपको अपना password दोस्तो स्लेक्ट करना पड़ेगा तो मैंने default वाला select कर रखा है और यह मैंने safe कर दिया है अब इसे किस तरीखे से आप use कर सकते हैं तो Facebook में चेक कर लेता हूँ यहां शो हो रही है यह नहीं हो रही तो यहां पर दोस्तो शो नहीं हो रही आप इसे किस तरीखे से निकाल सकते हैं तो यहां जाके आपको hash 0000 hash आप देख सकते हैं, यहां पर यह आपको देखने के लिए mets defines hurdles, में जाती हैं. तो काफी कमालका features और इस भी use कर सकते हैं. और अगला जो features आपको देखने के लिए मिलेगा, फिरसे आपको settings में जाना है, personalization, और यहां आपको option देखने के लिए मिल जाएगा वाल पेपर तो यह मैंने आपको clear कर दिया तो दो default आपको theme देखने के लिए मिलेंगी बाकि आपको online देखने के लिए मिलेंगी आप इन्हें भी use कर सकते हैं और नेग्स क्टू फीचर्स आपको देखने के लिए मिलेगा स्सक्लेज इस पर दोस्तों प्लिक कर दीजे। और यहां आप देख सकते हैं तो अग लागा उसीटिक पर प्रेट्ट॑ सबुसरें के लिए मिल जाता है colors और यहां आप देख सकते हैं अभी आप color देख सकते हैं और इसी के साथ आप default रख सकते हैं जो भी मान के चलिए आपको style रख सकते हैं इसमें आपको customization भी देखने के लिए मिल जाएगी जो color आप safe करना चाहते हैं और रख सकते हैं और wallpaper जो भी आपने लगा रखा है उसका अगर आपको color पे करना तो वह भी आप कर सकते हैं तो काफी अच्छा फीचर से इससे भी आप यूज में ले सकते हैं तो कैसा लगा आपको वीडियो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ओके थैंक्यू फ्रेंड्स